तो my dear student, ये है BA 1st year के first semester education यानी shiksha shastra का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर जो कि इसी वर्ष हुआ है, ठीक है। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में आने वाले दिनों में हमारे स्टूडेंट की परीक्षा लगी shiksha shastra यानी एजुकेशन की, उनके वीडियो कंप्लीट देखनी चाहिए। जब भी पेपर आपका होगा तो ऐसे ही पेपर मॉडल पेपर आएगा, ठीक है। तो आपको इस मॉडल पेपर से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि जो BA 1st year के first semester में एजुकेशन का मॉडल पेपर आ रहा है वो किस प्रकार का आ रहा है, ठीक है, और उसमें जो क्वेश्चन है वो किस प्रकार के पूछे जा रहे हैं, और ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा में इस बार भी आने वाले हैं, ठीक है, कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं। तो इन सभी के बारे में जानकारी मिलेगी और बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, कंप्लीट देखते रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे आप देख ही सकते हैं, यहाँ पर BA 1st semester लिखा, 2023-24 का पेपर, सब्जेक्ट एजुकेशन है। प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ एजुकेशन। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे वो प्रश्न पत्र से ही जुड़े होंगे। सब्जेक्ट आपका एजुकेशन है, लेकिन क्वेश्चन पेपर प्रश्न पत्र का जो नाम, जो नाम है वो कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ एजुकेशन है। तो इसी से संबंधित सारे क्वेश्चन होंगे। जब भी पेपर देने जाएँगे तो आपको कुछ दिशा निर्देश होती है, इनको आपको जरूर ध्यान देना है। अगर ये नहीं ध्यान देते तो आप लोगों के 10-15 नंबर ऐसे ही कट जाते हैं, ठीक है। तो आपको समय देख लेना है, इसी हिसाब से आपको प्रति प्रश्न का उत्तर देना है, ठीक है, ताकि आपका ज़्यादा समय ना लगे, ठीक है। और पूर्णांक भी देख लेना है। सबसे पहले आपको, आ, खंड आ में अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, लेकिन क्वेश्चन का उत्तर देने से पहले कुछ दिशा निर्देश यहाँ पर नोट लिखा होता है, इसको आपको पढ़ लेना है, ठीक है। इसमें यही लिखा गया है कि सभी प्रश्नों का उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न का जो उत्तर है 50 शब्दों में देना है, ठीक है। प्रति प्रश्न का तो उत्तर देने पे आपको 3 नंबर मिलेंगे, इस बात को भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो प्रति प्रश्न का उत्तर जो है वो 85 शब्दों में लिखना है, ज़्यादा में नहीं लिखना है, वरना बहुत सारे स्टूडेंट गलती यही करते हैं कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन का उत्तर देने में जो टाइम लगाते हैं, पहले क्वेश्चन का उत्तर लिखने में बहुत ज़्यादा समय लगा देते हैं और लास्ट में उनके पास समय नहीं बचता। तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखेंगे। पहला प्रश्न है कि शिक्षा की परिभाषा दीजिए, ठीक है। शिक्षा देखिए, shiksha shastra सब्जेक्ट है तो सिंपल सी बात है, शिक्षा से जुड़े क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे। तो shiksha shastra की मतलब शिक्षा की परिभाषा सिंपल सा आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। और फिलहाल शिक्षा जो है एजुकेशन जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, शिक्षा की अलग-अलग परिभाषा है। तो शिक्षा को ज्ञान भी बोला जाता है, किसी से ए, मतलब कि किसी से ज्ञान को लेना या फिर किसी को ज्ञान देना, ये सब शिक्षा ही कहलाता है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, कुल मिला के आपको इसको प्रिपेयर करना है, इसको नोट कर लीजिए, आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज्ञान से आपका क्या अभिप्राय है। तो ज्ञान और शिक्षा दोनों सिमिलर हैं लगभग, ठीक है, लेकिन दोनों का जो मतलब है वो अलग-अलग है, ठीक है। ज्ञान जो उन सभी विचारों का सम्मिश्रण है जो इंसान उम्र के साथ-साथ सीखता है और जानता है और ज्ञान प्राप्त करता है, उसी को हम कहेंगे ज्ञान, ठीक है। ओके, मतलब कि उम्र के साथ साथ जो आपको मतलब कि खुद को अपने आप को जब अपने आप को एक्सप्लोर करते हैं या फिर किसी चीज़ देखते हैं या फिर आपके अंदर जो विचार आते हैं, ठीक है, तो ये कैसे कैसे आते हैं, उम्र के हिसाब से आते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे कि जो ज्ञान है उन सभी विचारों का सम्मिश्रण है जो उम्र के साथ साथ प्राप्त होता है, ठीक है। प्रशिक्षण जिसको आप लोग ट्रेनिंग बोलते हैं, ठीक है, कहीं पर आप ट्रेनिंग लेने जाते हैं, कहीं पर कोचिंग करते हैं, डिप्लोमा करते हैं, ठीक है, तो वो क्या होगा, प्रशिक्षण हो गया, ट्रेनिंग, ठीक है, तो उसी को बोलेंगे। और अगला जो कि ये भी महत्वपूर्ण, प्रशिक्षण वाला भी महत्वपूर्ण है, ऊपर ज्ञान और शिक्षा दोनों महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है कि शिक्षा के प्रजातांत्रिक उद्देश्यों से आप क्या समझते हैं, ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि मानवीय मूल्यों से आप क्या समझते हैं, ठीक है, तो मानवीय मूल्यों वाला क्वेश्चन भी हमेशा नहीं आता है, कभी कदार आता तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। हालांकि पिछले वर्ष से पूछा गया था, मतलब कि इसी वर्ष पूछा गया था, तो आपके पास समय है तो इसका उत्तर तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर करें। हमारा मुख्य उद्देश्य यही है कि जो क्वेश्चन बार बार परीक्षा में आ रहे हैं, अभी तक छूटे नहीं, उनको तो आपको विशेष करके तैयार कराना। जो कभी कभी एक दो बार परीक्षा में छूट जाते हैं या फिर दो साल के बाद आते हैं तो उनकी हम उम्मीद कम करते हैं, इसलिए उनको आपको बता देते हैं कि आपकी इच्छा तैयार करें, अदरवाइज आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि गुरु की अवधारणा, तो गुरु से जुड़ा क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि आज लोग टीचर बोलते हैं, ठीक है, पहले मतलब कि वैदिक काल के समय में गुरु बोला जाता था, ठीक है, पहले इतिहास में मास्टर को, टीचर को, ठीक है, अब तो टीचर बोला जाता है, ठीक है। तो उसके बारे में लिखना है कि गुरु के जो कॉन्सेप्ट थे बच्चों के प्रति या फिर गुरु के अलग क्या कॉन्सेप्ट थे, वो आपको लिखना है, ये भी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। और अगला क्वेश्चन जो है आप लोगों के लिए रामबाण होगा, क्योंकि ये आएगा ही आएगा, ठीक है। औपचारिक शिक्षा क्या है, और यहीं पर ए औपचारिक है, एक और यहाँ पर है अनौपचारिक, ठीक है। तो औपचारिक शिक्षा क्या है, औपचारिक शिक्षा की विशेषताएं बताइए, प्लस अनौपचारिक शिक्षा क्या है, अनौपचारिक शिक्षा के विशेषताएं बताइए। ये दोनों को दोनों बहुत ही टॉप लेवल क्वेश्चन है जो कि पूछे पूछे जाएंगे, ठीक है, आपके परीक्षा में, तो नोट कर लीजिए। उसके बाद अगला प्रश्न है कि उच्च शिक्षा के उद्देश्य बताइए। उच्च शिक्षा का मतलब होता है हायर एजुकेशन, मतलब कि बारहवीं के बाद जो भी आप बीए कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, बीकॉम कर रहे हैं, ठीक है, कुल मिला के बारहवीं के बाद जो कुछ भी आप लोग डिग्री ले रहे हैं, ठीक है, उसको हम उच्च शिक्षा यानी कि हायर एजुकेशन बोलेंगे, ठीक है। तो आप बीए कर रहे हैं तो आप एक उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, तो आप जो उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, बीए कर रहे हैं, इसका उद्देश्य क्या है, तो आप अपनी डिग्री ले रहे हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं बहुत सारी वैकेंसी निकलती हैं तो आप उसमें अपना फॉर्म फिल कर सकें, नौकरी के लिए करते हैं, बहुत सारे लोग डिग्री के लिए करते हैं, बहुत सारे लोगों कोई बिजनेस होता है उसके लिए करते हैं। बहुत कहीं पर डिमांड होती है कि हाँ आप बीए करके आइए, फिर उच्च शिक्षा करके आइए, ठीक है, ग्रेजुएट होकर आइए, तब आपको यहाँ पर कोई नौकरी मिलेगी या फिर आपकी तभी ज़रूरत है। तो अलग-अलग उद्देश्य हैं शिक्षा के, ठीक है। और उच्च शिक्षा पे आपका टैलेंट जो है और आपका एक्सपीरियंस है और आपकी जो नॉलेज है वो गेन भी होती है, ठीक है। तो बहुत सारे अलग-अलग उद्देश्य हैं, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा की संकल्पना, पूर्व प्राथमिक शिक्षा भी आएगा, नोट कर लीजिए हंड्रेड परसेंट। पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक, पूर्व प्राथमिक और प्राइमरी, ठीक है, ये दोनों क्वेश्चन पूछे पूछे जाएंगे। पूछ लिया जाए पूर्व प्राथमिक शिक्षा के फिर कहते हैं, चाहे प्राइमरी पूछ लिया जाए, ठीक है, और सेकेंडरी शिक्षा के बारे में भी आ सकता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि डाइट के कार्य बताइए। तो डाइट के बहुत सारे कार्य हैं, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन आता नहीं, बहुत कम आता है, आप इग्नोर भी कर सकते हैं। तो इसी तरह आपकी परीक्षा में दस क्वेश्चन या फिर पाँच क्वेश्चन अतिरिक्त उत्तर में देखने को मिलेंगे, कुछ इसी प्रकार के, ठीक है। अब आ जाएंगे हम खंडबा की ओर। यहाँ पर आपको लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और उसका उत्तर को देखने से पहले और उसका उत्तर देने से पहले, क्वेश्चन का उत्तर देने से पहले यहाँ पर दिशा निर्देश दी जाती हैं कि कितने क्वेश्चन का आंसर करना है, उस प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, ये आपको पढ़ लेना है यहाँ पर, ठीक है। देन उसके बाद क्वेश्चन की ओर बढ़ना और उसका उत्तर देना है। तो पहला प्रश्न है लघु उत्तरे का कि शिक्षा की संकल्पना और लक्ष्य क्या है। बहुत लोग शिक्षा को एक लक्ष्य के रूप में लेते हैं और बहुत लोग संकल्पना के रूप में लेते हैं, ठीक है। तो दोनों के दोनों जो एक टॉपिक्स हैं ये आप लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन अस्सी प्रतिशत उम्मीद है कि प्रश्न फंस सकता है, ठीक है। और अगला तो एक सौ एक परसेंट इम्पॉर्टेंट है कि शिक्षा के मुख्य घटक बताइए, फिर main factor of education, what are the main factor of education, जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, नोट कर लीजिए, ये आएगा। और हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ एक हज़ार एक सौ परसेंट ये भी क्वेश्चन आएगा कि भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों का वर्णन कीजिए। मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य, ये दोनों के दोनों बहुत ही टॉप लेवल क्वेश्चन है। ये सिर्फ सिर्फ शिक्षा शास्त्र में न लेकर ये राजनीति शास्त्र और समाजशास्त्र में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इनके बारे में आपको जानकारी होनी होनी चाहिए। मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है हमारे महासंग्राम वीडियो में, जो कि पिछले वर्ष की हैं, और इस बार भी जल्द ही हम आप लोगों के समस्त महासंग्राम वीडियो पेश करेंगे, लेकिन अभी तो टाइम है एग्जाम को, इसलिए हम आपको अभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहे हैं और मॉडल पेपर में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन कौन से आ सकते हैं, उनकी जानकारी हम आपको दे रहे हैं बस, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि भारत के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या है, ये भी नब्बे प्रतिशत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी नहीं आता और लगभग लगभग पूछा ही जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विद्यार्थियों में कौशल विकास के लिए शिक्षा कैसे सहायक होती है, यानी कि जो स्किल डेवलपमेंट होती है, जैसे कि कुछ डिप्लोमा हो गए, कुछ छः महीने के कोर्स हो गए, ठीक है, एक साल का डिप्लोमा हो गया, एक साल के जो कोर्स कराए जाते हैं जहाँ पर आपको एक स्किल सिखाई जाती है, जैसे कंप्यूटर डिप्लोमा हो गया, ठीक है, सिलाई का कोई कार्य हो गया, आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए एक क्लासेज हो गई, ठीक है, आपकी इंग्लिश इंप्रूवमेंट के लिए क्लासेज हो गई, ठीक है, या फिर आप कोई टेक्निकल कोर्स कर रहे हैं, मोबाइल बनाना सीख रहे हैं, ठीक है, या फिर कहीं पर हार्डवेयर का काम सीख रहे हैं, तो ये सब क्या हो गया, टेक्निकल स्किल हो गई, ठीक है, यानी कि इनको बोला जाता है स्किल डेवलपमेंट, ठीक है। तो इनसे संबंधित प्रश्न आ सकता है, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आ सकता है, ठीक है।
उसके बाद देखिए मैंने आपको बताया था कि औपचारिक और अनौपचारिक दोनों क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। देखिए ऊपर औपचारिक पूछा गया था और ये देखिए अनौपचारिक फिर क्वेश्चन आ गया। शिक्षा के अनौपचारिक अभिकरण से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में प्राथमिक शिक्षा के वर्तमान परिदृश्य पर प्रकाश डालिए, यानी कि प्राथमिक शिक्षा भारत की वर्तमान समय में किस सिचुएशन पे है, आप इसको किस नज़रिए से देखते हैं, इस समय इसकी कंडीशन क्या है, ठीक है, वो आपको लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। और प्राथमिक शिक्षा देश की जो मतलब कि देश का जो संविधान है उसमें पूरी तरह प्राथमिक शिक्षा के बारे में वर्णन किया गया है कि प्राथमिक शिक्षा सभी के लिए ज़रूरी है और मुफ्त है, यानी कि सब पढ़ें सब बढ़ें, वो भी फ्री में मुफ्त, ठीक है, और अनिवार्य शिक्षा है, ठीक है। तो इसके बारे में आप डिटेल में लिख सकते हैं, जो आप प्राइमरी जो मतलब कि शुरुआती स्कूल में जब आप पढ़ने जाते हैं प्राथमिक विद्यालय में, ठीक है, यानी कि एक से लेकर पाँचवीं तक के क्लास को, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे हम खंडसा में। यहाँ पर आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। इसमें भी सेम टू सेम पूरी दिशा निर्देश दी गई है कि भैया कितने क्वेश्चन करना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है। ये जब भी आपको मॉडल पेपर मिलेगा तो आपके मॉडल पेपर में भी लिखा रहेगा, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि उसमें दो ही लिखे रहें कि दो ही क्वेश्चन करिए, ज़रूरी नहीं कि साढ़े पाँच साढ़े चार ही शब्दों में लिखे, हो सकता पाँच शब्दों में आ जाए। तो ये जब आपको मॉडल पेपर मिलेगा तो उसमें आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो दीर्घ उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि यूनेस्को क्या है, भारत में शिक्षा के लिए यूनेस्को किस प्रकार सहायक है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका, हमेशा तो नहीं पूछा जाता लेकिन कई बार आ चुका, तो आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। जो यूनेस्को है, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए, यूनेस्को जो है ये संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सामाजिक संगठन है, ठीक है, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन है। और इसकी जो स्थापना है वो नवंबर माह में, ठीक है, नवंबर माह में की गई थी 1945 में, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है, 1945 में इसकी जो है वो शुरुआत की गई थी, ध्यान रखेंगे। एक प्रकार का संगठन है यूनेस्को और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। और अगला प्रश्न है कि what is I Q A C, ठीक है, यानी कि आई क्यू ए सी क्या है, उच्च शिक्षा के लिए इसका क्या कार्य है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमेशा तो नहीं आता लेकिन ध्यान रखना आपको जरूरी है इसके बारे में, ठीक। सबसे पहले आपको इसका फुल फॉर्म जानना जरूरी है। तो आई से यानी कि आई से हो गया इंटरनल, और क्यू से हो गया क्वालिटी, और ए से हो गया एश्योरेंस, और सी से हो गया सेल, ठीक है। तो ये जो है वो महाविद्यालयों में गुणवत्ता संबंधी चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, फिर क्रियाकलापों को क्रियान्वयन करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न ये भी है, ओके, जानकारी आपको होनी चाहिए।
और अगला जो महत्वपूर्ण प्रश्न है आप लोगों के समझ कि प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा की अवधारणा क्या है, प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के कुछ उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए रामबाण साबित होगा। सबसे पहले तो आप आपको लिख लेना है कि प्राथमिक शिक्षा क्या है, तैयार कर लेना है। माध्यमिक शिक्षा क्या है, प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य बताइए और माध्यमिक शिक्षा के उद्देश्य बताइए और दोनों में डिफरेंस बताइए, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के बारे में अगर आप अच्छे से तैयार कर लेंगे, परिभाषा, उद्देश्य, ठीक है, तो आपके कम से कम आठ से दस नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। इन्हीं दोनों प्रश्न का उत्तर तैयार करने पे तो आप लोगों के लिए प्लस पॉइंट है, ये पक्का आएगा ही आएगा। उसके बाद आ जाएगा अगला प्रश्न कि भारतीय संस्कृत यानी कि भारत का जो कल्चर है, ठीक है, इसके बारे में लिखना है और सांस्कृतिक धरोहर के स्थानांतरण में शिक्षा की क्या भूमिका है, ठीक है। ये भी हमेशा नहीं पूछा जाता है, लेकिन इतना क्वेश्चन महत्वपूर्ण, भारतीय संस्कृत क्या है, और है तो पूरा का पूरा महत्वपूर्ण, लेकिन इतना कुछ ज़्यादा ही, और ये क्वेश्चन पूरा का पूरा तो नब्बे प्रतिशत ही उम्मीद है यानी कि, लेकिन तैयार कर लेंगे तो बेटर ही रहेगा। तो ये रहा पूरा का पूरा model paper, question paper B A first year के फ़र्स्ट सेमेस्टर एजुकेशन का। आई होप आपको पूरा मॉडल पेपर देख, देखा होगा आपने और समझ भी गए होंगे कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, कौन कौन से आने की उम्मीद है, इनकी भी मैंने आपको जानकारी दे दी। अगर आपके पास समय है तो इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए गए इनका उत्तर तैयार कर लेंगे तो मुझे गारं-, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि आपके कम से कम कम से कम पच्चीस से तीस नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो आप इस प्रकार तैयारी कर सकते हैं। बाकी इन सभी का उत्तर क्वेश्चन बैंक इंटरनेट पे मिल जाएगा, इंटरनेट गूगल कर लीजिएगा मिल जाएगा। नहीं मिल रहा तो कुछ दिन वेट करिए, हम आप लोगों के समस्त जल्दी इन सभी का प्रश्न तो के साथ साथ उत्तर भी प्रस्तुत करेंगे और पीडीएफ भी देंगे, नोट्स भी देंगे, तो उसमें से तैयारी कर लीजिएगा। और ये आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको समय रहते सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद।